हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे प्रन की करी। यहाँ पे मैं एक पैन ले रही हूँ। यहाँ पे हम प्रन को फ्राई कर लेंगे। और देखिए, हिंदी में झींगा बोलते हैं और उड़िया में चिंगुड़ी बोलते हैं। और इस झींगा को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और फ्राई हो चुका है। और ये देखिए, इसका जो मूछ रहता है झींगा का, वो पक जाना चाहिए। एक प्लेट में इसको निकाल लूँगी। और यहाँ पे सारे मसाले हैं और इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी। पहले प्याज लेंगे, कटी हुई प्याज और जीरा, सरसों, मिर्ची, लहसुन सबको ग्राइंड कर लूँगी। एक कढ़ाई में सरसों का तेल ऐड कर रही हूँ और यहाँ पे पीसी हुई मसाले सब ऐड कर लूँगी। मसालों को भुनना स्टार्ट कर रही हूँ और ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ रहा है धीरे धीरे। मसाला सूख जाने के समय तक हम इसको मिक्स करेंगे। और यहाँ पे मसाला, मसाले का जो पानी है सूख गया है। यहाँ पे मैं कटी हुई टमाटर, नमक स्वाद अनुसार और हल्दी यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ और इसको मैं मिक्स कर लूँगी और टमाटर को थोड़ा सा पका लूँगी यहाँ पे ढक्कन दे के। टमाटर जब पक जाएगा तब इस पे हम अपना जो प्रॉन है, झींगा है या चिंगुड़ी है, सब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ और इसको मैं अच्छी तरह से भून लूँगी और अच्छा वाला एक करी बनाएँगे हम यहाँ पे। थोड़ा सा मैं यहाँ पे कवर कर चुकी हूँ और ये देखिए कितना अच्छे से पक रहा है। और यहाँ पे इसको मैं अच्छे से पका लूँगी और ये देखिए अपना कलर चेंज हो रहा है। और यहाँ पे मैं पानी ऐड कर रही हूँ। हालाँकि जिनको सूखी हुई चिंगड़ी या झींगा का करी पसंद है, ड्राई वाला, वो भी बना सकते हैं, खा सकते हैं। पर यहाँ पे मैं पानी थोड़ा सा ऐड करके यहाँ पे मैं इसका सूप बना लूँगी और गरम मसाला भी यहाँ पे ऐड करके इसको मैं ढक्कन लगा दूँगी। थोड़ी देर यहाँ पे मैं पकाऊँगी। और ये देखिए बहुत अच्छी तरह से पक रहा है, बहुत अच्छा वाला एक कलर भी आ चुका है और थोड़ा सा यहाँ पे पकाएँगे।
और ये देखिए हमारा जो Prown ki curry है रेडी हो चुका है। यहाँ पे मैं एक प्लेट में सर्व कर रही हूँ। यहाँ पे मैं धनिया का पत्ता भी ऊपर मैं गार्निशिंग करी हूँ और देखिए बहुत अच्छा लुक्स आया है और बहुत अच्छा खुशबू स्मेल भी आ रहा है। बहुत अच्छा तरीके से बनाया है। देखिए, thank you for watching.